जोहार सभी को। जनरली के अभी जो एलेवेंथ ट्वेल्थ जो भी आप लोग बोर्ड एग्जाम देना चाह रहे हैं, नाइन्थ हो गया, एट हो गया, तो इसका एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो चेंजिंग हो गया। अब उस एग्ज़ाम का पैटर्न को अभी समझने में आप लोगों को समय लगेगा और इसको हम जो है क्या किया, थोड़ा सा इजी कर दिए हैं ताकि आप इजीली पूर्वक समझ जाइए। सबको परेशानी हो रहा है कि क्या हो गया कि चालीस मार्क्स का एग्ज़ाम हो रहा था वो होगा या नहीं होगा, तो हम आपको बता देते हैं कि आपको चालीस मार्क्स का ही एग्ज़ाम होगा, लेकिन उसमें है कि चालीस का चालीस ऑब्जेक्टिव होता था, चालीस का चालीस ऑब्जेक्टिव नहीं होगा। तीस गो क्वेश्चन आपको एक नंबरिया में रहेगा वन मार्क्स का, जिसमें से आपको ट्वेंटी मार्क्स ऑब्जेक्टिव रहेगा, फाइव क्वेश्चन जो है वो जनरली आपका क्या रहेगा वन वर्ड, और फाइव जो क्वेश्चन बच जाता है वो आपका क्या रहेगा, एक लाइन में आंसर देने के लिए रहेगा। ठीक है, आगे का जो है समझने के लिए आप वीडियो को लगातार देखते रहिएगा, समझ में आ जाएगा। हम बहुत ही इजी पूर्वक समझा दिए हैं। तो जोहार सभी स्टूडेंट को। जनरली जो दो जो हज़ार बाईस तेईस में जो भी एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, टेंथ ट्वेल्थ एलेवेंथ नाइन्थ जो भी एक सारा का पैटर्न जो है वो चेंज कर दिया गया। चेंजिंग में क्या है देखिए, दो हज़ार बाईस तेईस एग्जाम में कि पहले तो आपको फर्स्ट टर्म में चालीस चालीस बीस एक सौ मार्क्स, अभी भी यही पैटर्न है कि चालीस नंबर ही फर्स्ट मार्क्स फर्स्ट टर्म में होगा, सेकेंड टर्म में भी चालीस ही होगा और एक्सटर्नल जो बीस मिलता था वही मिलेगा, टोटल हंड्रेड। लेकिन देखिए फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म आप देखिए चेंजिंग क्या क्या है, चेंज क्या हुआ है। चालीस नंबर एग्जाम होता था, अब भी चालीस नंबर ही होगा, लेकिन चेंजिंग तो आप देखिए यहाँ पर हम पैटर्न बना दिए हैं, इस पैटर्न को समझिएगा। पहला है कि तीस क्वेश्चन पूछेगा जो कि एक नंबरिया क्वेश्चन होगा। देखिए पहले चालीस का चालीस क्वेश्चन जो है फर्स्ट टर्म में ऑब्जेक्टिव होता था, लेकिन अब है क्या कर दिया गया है कि तीस क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव मतलब एक वन मार्क्स रहेगा और जिसमें से सभी क्वेश्चन को आंसर देना है। इधर देखिए फिर ये तीन क्वेश्चन दिए हैं, बाद में हम दो ही क्वेश्चन का आंसर लिखने बोल रहे हैं। मतलब कहने का अर्थ है कि आपको तीन क्वेश्चन मिलेगा जिसमें से दो क्वेश्चन को आपको चुनना है और तीन कितना मिलेगा आपको ढाई मार्क्स, यानी कि ढाई दुना, तो यानी कि पाँच मार्क्स हो गया। ये दोनों क्वेश्चन को अगर आप लिख लेते हैं तो आपको पाँच मार्क्स यहाँ से मिल गया। तीन क्वेश्चन में दो ही क्वेश्चन लिखना है। फिर आपको देखिए इधर में फिर दो क्वेश्चन दिए हैं, तो दो क्वेश्चन में आपको एक ही क्वेश्चन जवाब देना है जो कि फाइव मार्क्स। मतलब मिला जुला के अगर बोला जाए तो केवल ऑब्जेक्टिव एग्जाम नहीं होगा, ऑब्जेक्टिव भी होगा और सब्जेक्टिव भी होगा। ठीक है, अब आगे देखिए फिर ये समझने के लिए कि हम यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन दिए कि वन मार्क्स है, ऑल क्वेश्चन मतलब सभी क्वेश्चन को आपको जवाब भी देना है, तीस का तीस क्वेश्चन। लेकिन आगे आप आ जाइए, समझ में आ जाएगा कि इसमें भी बांट दिया गया है। बीस क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव होगा, जो टिक लगाने वाला, गोल घेरा करने वाला जो हो वो बीस क्वेश्चन। इसके बाद देखिए, लेकिन तीस क्वेश्चन है, आपको बीस क्वेश्चन मिला, आप पाँच क्वेश्चन देखिए, पाँच क्वेश्चन वन वर्ड, एक शब्द में आंसर देना है।
ठीक है, कोई भी चीज़ अगर पूछता है उसको एक शब्द में आंसर दे दे। फिर पांच क्वेश्चन जो बच जाता है वो आपको एक लाइन में देना, वन लाइन आंसर, मतलब एक पंक्ति में आंसर आपको देना, ये है। तो टोटल मिला दिला देखिए तीस क्वेश्चन आपको एक नंबर या पूछेगा, जिसमें से बीस ऑब्जेक्टिव है, पाँच को आंसर मतलब लिखना है आपको एक शब्द में, और फिर पांच क्वेश्चन जो है उसको एक लाइन में लिखना है। ठीक है, ये तीस क्वेश्चन हो गया। और इधर में क्या हो गया आपको आ, दो क्वेश्चन आंसर देना है चूँकि, और यहाँ से यानी कि टोटल तैंतीस क्वेश्चन, पहले होता था चालीस क्वेश्चन लेकिन अब तैंतीस। अब है आपको ये लिखना भी है, ये अब ढाई मार्क्स मिलेगा तब आपको ढाई मार्क्स के जैसा लिखना पड़ेगा, या फाइव मार्क्स मिलेगा तो मतलब फाइव मार्क्स उतना बड़ा लिखना होगा तब तो आपको मिलेगा। अब एक लाइन लिख के थोड़े ना आपको फाइव मार्क्स मिल जाएगा। तो ये इस आधार पर ये आपका एग्ज़ाम का पैटर्न है। ठीक है, धन्यवाद। आशा करते हैं कि आसानी से आप लोगों को समझ में आ गया होगा, तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए।